Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लड्डू। ये लड्डू हम दूध से बनाएंगे। दूध का बना हुआ लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ 5 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हो। कहने को ही नहीं, सच में ये 5 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा और बनाना बहुत ही आसान है। टेस्ट इसका बिल्कुल लाजवाब है, इसके आगे सारी मिठाई फेल है। तो आइए इस लड्डू को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर दूध चढ़ा देंगे। तो यहाँ पर हमने 1 लीटर दूध लिया है। गैस का फ्लेम हमने हाई कर दिया है ताकि दूध जो है वो अच्छे से मतलब जल्दी से उबल जाए। और यहाँ पर हमने लिया है विनेगर। ये देखिए, हम इसे विनेगर से फाड़ेंगे। आप चाहें तो नींबू ले सकते हैं। तो हम इसमें 1 से 2 चम्मच विनेगर ले लेंगे। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो जितना हमने विनेगर लिया था उससे थोड़ा सा ही ज़्यादा हम पानी डाल देंगे इसमें। ये देखिए, अब यहाँ पर दूध में जो है कि उबाला गया है, तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें हम विनेगर और पानी का घोल डाल देंगे। पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा बचा लेंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे दूध में। ये देखिए, दूध यहाँ पर थोड़ा थोड़ा जो है कि फटना शुरू हो गया है और थोड़ा सा बचा हुआ मिक्सचर जो है उसे भी डाल देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए, दूध जो है अच्छे से फट गया है, मतलब छेना बन गया है। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक स्टेनर ले लिया है और एक बर्तन है, उसके नीचे स्टेनर के नीचे बर्तन रख देना है और इस तरह से हम इसे छान लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको इसे छान लेना है। यहाँ पर छेना जो है तैयार हो गया है। तो हम इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालकर इसे अच्छे से धुल लेंगे ताकि छेना जो है वो भी ठंडा हो जाए और इसमें जो विनेगर की खटास है वो भी निकल जाए। ये देखिए, इस तरह से पानी डालकर छेना को अच्छे से मतलब धुल लेना है। तो अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे जो कि इसका पानी जो है वो निकल जाए। ये देखिए, तो यहाँ पर बर्तन जो है इसका पानी हमने फेंक दिया है और इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। इसका पानी मतलब ख़त्म होने तक, छेना का पानी जो है वो ख़त्म हो जाए तब तक यहाँ पर हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है काजू, बादाम और इलायची। 3 इलायची लिया है और एक मुट्ठी के करीब काजू और एक ही मुट्ठी बादाम लिया है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी जितना पनीर है लगभग उतना ही चीनी ले लेना है और इसमें डाल देना है। अब सभी चीज़ का हम पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर हमने इन सभी चीज़ों का पाउडर बना लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से पाउडर बना हुआ है। और इसके बाद हम इसमें पनीर डाल देंगे जो हमने तैयार करके रखा हुआ है। पनीर का पानी जो है अच्छे से सूख जाना चाहिए तभी आप इसमें मिलाएं, नहीं तो ये जो है कि बिल्कुल गीला गीला हो जाएगा। यहाँ पर हमने थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल दिया है, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। और एक चम्मच हमने इसमें देसी घी डाल दिया है। ये देखिए, इस तरह से कलर को मिक्स करेंगे और इसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे आपस में, इस तरह से हाथों से ही। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई बनती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। सभी पूछेंगे आपने इसे कैसे बनाया और इतना आसान है इसे बनाना। और यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। अब इसमें हम डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो जितना हमने पनीर लिया था उसे थोड़ा सा कम मिल्क पाउडर लिया है और साथ ही में एक चम्मच घी हमने और डाल दिया है। सिर्फ 2 चम्मच घी इसमें लगा हुआ है, इससे ज़्यादा इसमें घी नहीं डालना है। और अच्छे से सभी चीज़ों को मिला देंगे। तो यहाँ पर मिक्सचर जो है रेडी हो गया है मिठाई बनाने के लिए। ये देखिए, और मैं इसे फ्रिज में रखूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर इसे बना सकते हैं, आपके पास यहाँ पर 2 से 3 ऑप्शन है। आप चाहें तो इसका लड्डू बनाएं, पेड़ा बनाएं, या फिर आप इसे ऐसे ही किसी मोल्ड में रख दीजिए, मतलब सेट होने के लिए। तो आप इसे बर्फ़ी भी बना सकते हैं। इससे आप पेड़ा, बर्फ़ी, लड्डू कुछ भी बनाइए, बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनती है। मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी क्योंकि हमने पनीर का जो है कि पानी, जो छेना का पानी था उसे हमने पूरी तरह से निकलने नहीं दिया था। ये थोड़ा सा मुझे गीला लग रहा है, तो हम इसे फ्रिज में रख देंगे इस तरह से चिकना करके। देखिए, आप चाहें तो यहीं पर इसे लड्डू, पेड़ा, बर्फ़ी कुछ भी बना सकते हैं। इस तरह से करके हम इसे फ्रिज में रख देंगे। और एक तरीका मैं आपको और बताऊंगी।
आप भी मेरे तरह अगर जल्दी में इस मिठाई को बनाना चाहते हैं तो इस तरह से फ्रिज में रख दीजिए और फिर आप इसे कट कर लीजिए। ये देखिए, इस तरह से इसके छोटे बड़े पीसेस आप अपने पसंद से ऐसे कट कर सकते हो। आप मिठाई का टेक्सचर जो है देख सकते हैं कितना अच्छा आया हुआ है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप इसे एक बार ट्राई करिएगा, तब आपको इसका टेस्ट का पता चलेगा। ये देखिए, आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे पीसेस में कट करके। मैं इसे लड्डू बना रही हूँ। ये देखिए, आपको दिखाने के लिए हमने इसे इस तरह से कट कर लिया है कि आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हो, खा सकते हो, छोटे बड़े पीसेस कट करके। मैं इसे लड्डू बना ले रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से लड्डू जो है छोटे बड़े अपने हिसाब से आप बना सकते हो। तो यहाँ पर हमने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप इसे अपने मनपसंद काजू, बादाम या पिस्ते से गार्निश कर सकते हो। ये देखिए, मैं इसके ऊपर पिस्ता लगा दे रही हूँ इस तरह से, ताकि ये देखने में थोड़ा से और भी अच्छा लगे। तो यहाँ पर ये लड्डू जो है बनकर तैयार हो गया है। और हमारे तरीका आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारा ये तरीका आपको कैसा लगा। अगर आपके पास पनीर है तो आप पनीर से भी इसे बना सकते हो। Thank you for watching.